Welcome to Unique Web School. इस वीडियो में हम लोग आपको देखेंगे किस तरह से आप लोग ecommerce website script को इंस्टॉल करेंगे, ठीक है। आज जो हम लोग स्क्रिप्ट आपके सामने लेकर आए हैं वो ecommerce website के लिए है। तो अगर आप लोग ecommerce website क्रिएट करना चाहते हो तो ये जो वीडियो है ये आपके लिए, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं हम लोग आज कौन सा स्क्रिप्ट को इंस्टॉल करने वाले हैं। ये रहा कोटकॉइन के अंदर ये जो Nazmart multi tenancy e commerce platform है, इसको हम लोग आपको इंस्टॉल करके देखेंगे और इसको कैसे इंस्टॉल करते हैं वो भी आपको देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो इसका जो रेगुलर प्राइस है फोर नाइन डॉलर है और इसका जो डिस्काउंट प्राइस है वो आप लोग यहाँ पर ट्वेंटी फोर डॉलर अभी चल रहा है। कब तक डिस्काउंट ख़त्म हो जाएगा इसका कोई पता नहीं है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो इसको किस तरह से इंस्टॉल करते हैं वो हम लोग इसको देखेंगे। और इसका जो सेल है वो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो 100 प्लस सेल हो चुका है। और इसका डिस्क्रिप्शन वगैरह आप लोग चेक कर सकते हो, आ, क्या क्या फीचर आपको लगेगा और क्या क्या किस तरह से डेमो है यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। इसका अगर क्लिक करते हैं तो हमारे सामने डेमो हो जाएगा, ओपन हो जाएगा। तो आप लोग डेमो वगैरह को चेक कर सकते हो, instant build your e commerce platform, ठीक है। तो ये जो फीचर है क्या क्या फीचर मिलेगा यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। और feature, custom domain, amazing theme, unlimited language, mobile version, inventory और 80 प्लस पेमेंट गेटवे यहाँ पर आपको मिलेगा। और यहाँ पर क्या क्या थीम मिलेगा वो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, कैसा कैसा थीम आपके आ, सामने है, ठीक है। तो चलिए हम लोग इसको इंस्टॉल करके आपको दिखाते हैं कैसे इसको इंस्टॉल वगैरह करते हैं। यहाँ पर आप लोग प्लान वगैरह सेट कर सकते हो, प्राइसिंग प्लान यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, ईयरली, यहाँ पर लाइफ टाइम वगैरह सब कुछ यहाँ पर सेटअप कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए इसको किस तरह से इंस्टॉल करते हैं वो हम लोग देखते हैं, ठीक है। तो इसको हम लोग क्लोज करते हैं और यहाँ पर हम लोग आ, क्या करेंगे, इसको इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने से पहले इसको आपको परचेस करना है। परचेस करने के बाद आपको इसको डाउनलोड करना है। तो मैं ऑलरेडी इसको डाउनलोड करके रखा हूँ, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। यहाँ पर हम लोग डाउनलोड करके रखे हैं, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। इसको हम लोग करेंगे अनजिप। तो आपको जिप फाइल इस तरह का मिलेगा, तो इसको आपको करना है अनजिप। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर अनजिप करेंगे इसको। राइट बटन क्लिक करते हैं और यहाँ पर एक्सट्रैक्ट फाइल में क्लिक करते हैं और यहाँ पर हम लोग अगर ओके में क्लिक करेंगे तो हमारा जो फाइल है वो यहाँ पर अनजिप हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, यहाँ पर हम लोग करते हैं ओके में क्लिक और यहाँ पर हमारा जो फाइल है वो यहाँ पर अनजिप हो जाएगा। अनजिप होने के बाद हम लोग इसके अंदर जो भी फाइल मिलेगा वो फाइल को हम लोग हमारे सर्वर के अंदर अपलोड कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो हमारा जो फाइल है वो अनजिप हो चुका है। तो इस फोल्डर के अंदर आपको जाना है, यहाँ पर जाना है यहाँ पर डॉक्यूमेंट इंस्टॉलेबल फाइल और अपडेट फाइल नाम का तीन फोल्डर है। तो आपको क्या करना है, इंस्टॉलेबल फाइल इसके अंदर जाना है और ये जो फाइल है इसको हमारे सर्वर के अंदर अपलोड कर देना है, ठीक है। तो हम लोग जाते हैं हमारे सी पैनल के अंदर और हमारा जो फाइल है उसको हम लोग अपलोड कर देते हैं हमारा सर्वर में, ठीक है। तो हम लोग हमारा सी पैनल को ओपन करते हैं। यहाँ पर हमारा सी पैनल हम लोग ओपन किया है। उसके बाद जाएंगे हम लोग फाइल मैनेजर के अंदर। यहाँ पर जाते हैं फाइल मैनेजर के अंदर, ठीक है। फाइल मैनेजर के अंदर जाके हम लोग इसको अपलोड कर देंगे। फाइल मैनेजर के अंदर आने के बाद यहाँ पर जाना है पब्लिक एच टी एम एल में, ओके, और यहाँ पर अपलोड बटन में क्लिक करना है। अपलोड बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर सिलेक्ट फाइल में क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर हम लोग हमारा जो फाइल है उसको सिलेक्ट कर देंगे। यहाँ पर हमारा फाइल को सिलेक्ट कर देंगे। यहाँ पर हम लोग ओके फाइल को सिलेक्ट कर दिया है। ये हमारा फाइल अपलोड होना स्टार्ट हो चुका है। ये जो फाइल है इसको अपलोड होने के बाद हम लोग इसका जो नेक्स्ट प्रोसेस होगा उसको फॉलो करेंगे और आपको देखेंगे इसको कैसे इंस्टॉल करते हैं, ठीक है। तो हम लोग वेट करते हैं इसको अपलोड होने तक। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो हमारा हंड्रेड परसेंट अपलोड कंप्लीट हो चुका है। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर गो बैक में जाएंगे। गो बैक में जाकर हम लोग यहाँ पर देखेंगे कि हमारा जो फाइल है वो यहाँ पर अपलोडेड है। तो ये जिप फॉर्मेट में है, इसको हम लोग करेंगे अनजिप। तो यहाँ पर राइट बटन क्लिक करके इसको हम लोग अनजिप करेंगे, ठीक है। यहाँ पर राइट बटन क्लिक करते हैं और यहाँ पर एक्सट्रैक्ट फाइल में क्लिक करते हैं और यहाँ पर एक्सट्रैक्ट फाइल में क्लिक करके हमारा फाइल को यहाँ पर हम लोग अनजिप करके लेते हैं, ठीक है। अनजिप करने के बाद इसके अंदर हम लोगों को फाइल मिलेगा। वो फाइल को हमारा पब्लिक एच टी एम एल में आकर हम लोग यहाँ पर हमारे डोमेन को ओपन करेंगे, ठीक है। तो ये रहा हमारा फाइल अनजिप हो चुका है, इसको क्लोज करते हैं। तो यहाँ पर हमारा सारा फाइल आ चुका है पब्लिक एच टी एम एल के अंदर। तो हम लोगों को दोबारा पब्लिक एच टी एम एल के आने की कोई ज़रूरत नहीं है, ऑटोमेटिकली ये पब्लिक एच टी एम एल में आ चुका है, ठीक है। तो क्या करेंगे, हमारे डोमेन को ओपन करेंगे। यहाँ पर जाते हैं और यहाँ पर हम लोग हमारा जो डोमेन है उसको ओपन करते हैं। ओके, यहाँ पर दिख रहा है पीएचपी वर्जन हम लोगों को लगेगा 8.0.2। तो हम लोग जाते हैं हमारा सर्वर के अंदर, सॉरी यहाँ पर पीएचपी के अंदर पीएसपी, ओके, यहाँ पर सिलेक्ट पीएचपी वर्जन में क्लिक करना है। हम लोग पीएचपी वर्जन को इंक्रीज करेंगे, ठीक है। यहाँ पर हमारा पीएचपी वर्जन ओपन हो रहा है। हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, four point, sorry seven point four है, इसके अंदर हम लोग करेंगे एट पॉइंट वन और यहाँ पर अप्लाई कर देते हैं। ठीक है, अप्लाई करने के बाद ये हमारा सेव हो जाएगा। उसके बाद हम लोग यहाँ पर जाते हैं, इसको रिलोड करते हैं। ओके, सर्वर एरर, तो हम लोग क्या करेंगे, स्लैश इंस्टॉल लिखकर इंटर करेंगे। स्लैश इंस्टॉल लिखकर इंटर करने के बाद इस तरह का फाइल मिलेगा। तो यहाँ पर आपको इंस्टॉल करना है, I agree और नेक्स्ट में क्लिक करना है और यहाँ पर नेक्स्ट में क्लिक करते हैं और नेक्स्ट में क्लिक करते हैं और यहाँ पर डाटाबेस है, नेक्स्ट में क्लिक करते हैं और यहाँ पर हमारा ऐप का यूआरएल दिया हुआ है, यहाँ पर हमारा डोमेन नेम दिया हुआ है, यहाँ पर डाटाबेस इंफॉर्मेशन में यहाँ पर दिया हुआ है local host, database name, database user name, database password आपको देना होगा, इसलिए आपको सबसे पहले डाटाबेस को क्रिएट करना होगा। ठीक है, तो चलिए हम लोग डाटाबेस को क्रिएट करते हैं। चलिए इस बार हम लोग डाटाबेस क्रिएट करते हैं, उसके बाद हम लोग नेक्स्ट प्रोसेस में जाएंगे। ठीक है, तो डाटाबेस क्रिएट करने के लिए हम लोग जाएंगे हमारे सी पैनल के अंदर, मेन सी पैनल के अंदर। उसके बाद हम लोग जाएंगे यहाँ पर देखेंगे डाटाबेस नाम का ऑप्शन हम लोग यहाँ पर फाइंड करेंगे। यहाँ पर देख सकते हो डाटाबेस नाम का ऑप्शन है और यहाँ पर आपको जाना है माई एसक्यूएल डाटाबेस। ठीक है, यहाँ पर आपको जाना है, यहाँ पर आपको डाटाबेस क्रिएट करना है और उसके बाद डाटाबेस का जो यूज़र है वो भी क्रिएट करना है और डाटाबेस और यूज़र को दोनों को कनेक्ट कर देना है। ठीक है, तो हम लोग यहाँ पर क्रिएट न्यू डाटाबेस, यहाँ पर हम लोग डाटाबेस का नाम देंगे। हम लोग क्या नाम देंगे, हम लोग यहाँ पर Unique Web School यही नाम दे देते हैं। ठीक है, हमारा यूट्यूब चैनल का नाम देते हैं, आप लोग कुछ भी नाम यहाँ पर दे सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पर मैं दे देता हूँ, ये हमारा डाटाबेस का नेम है। तो हम लोग क्या करेंगे, क्रिएट डाटाबेस यहाँ पर क्लिक करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ क्रिएट डाटाबेस में और यहाँ पर हमारा जो डाटाबेस है वो यहाँ पर क्रिएट हो चुका है। इसको आप लोग सेव कर लीजिएगा। तो हम लोग गो बैक में जाएंगे और यहाँ पर डाटाबेस के लिए डाटाबेस यूज़र क्रिएट करेंगे, इसलिए हम लोग स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो एडिट न्यू यूज़र। ठीक है, तो यहाँ पर यूज़र नेम है, आप लोग कुछ भी यहाँ पर यूज़र नेम दे सकते हो। मैं यहाँ पर नाम टाइप कर देता हूँ, यही नाम U S E R user दे देता हूँ, ये हमारा यूज़र नेम है। और इसके लिए हम लोगों को पासवर्ड क्रिएट करना होगा। ठीक है, तो यहाँ पर पासवर्ड और यहाँ पर अगेन पासवर्ड दोबारा से आपको टाइप करना है। ठीक है, तो हम लोग क्या करने वाले हैं, हम लोग पासवर्ड को जनरेट करेंगे, इसलिए यहाँ पर पासवर्ड जनरेटर में क्लिक करते हैं और ये जो पासवर्ड हम लोग को जनरेट करके दिया है इसको कॉपी करेंगे, यहाँ से कॉपी करते हैं और यहाँ पर हम लोग दे देते हैं। ठीक है, हमारा पासवर्ड को यहाँ पर सेव करते हैं हम लोग।
उसके बाद यहाँ पर I have copy में क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर यूज़ पासवर्ड में क्लिक करना है तो आपका पासवर्ड यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर क्रिएट यूज़र में क्लिक करना है। यहाँ पर क्रिएट यूज़र यहाँ पर क्लिक करना है तो आपका जो यूज़र है वो यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा, ठीक है। तो ये रहा हमारा यूज़र। तो ये जो यूज़र है और हमारा जो डाटाबेस हम लोग क्रिएट किया है उसको कनेक्ट करना है। तो इसलिए हम लोग गो बैक में जाएंगे और यूज़र और डाटाबेस को कनेक्ट करेंगे। इसलिए हम लोग स्क्रॉल डाउन करते हैं और यहाँ पर एडेड यूज़र टू डाटाबेस यहाँ पर आपको दिखेगा, यहाँ पर आपको कनेक्ट करना है। इसलिए हम लोग हमारा जो डाटा यूज़र है उसको सिलेक्ट करते हैं। उसके बाद यहाँ पर डाटाबेस को सिलेक्ट कर देते हैं, ये हमारा डाटाबेस है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर एडेड में क्लिक करना है, तो मैं यहाँ पर एडेड में क्लिक कर देता हूँ। एडेड में क्लिक करने के बाद यहाँ पर ऑल में टिक मार देना है और यहाँ पर मैक्स चेंज में अगर आप लोग क्लिक कर देते हो तो ये आपका डाटाबेस और डाटाबेस यूज़र कनेक्ट हो जाएगा। उसके बाद ये जो यूज़र और डाटाबेस है इसको कॉपी करना है। यहाँ से हम लोग कॉपी कर लेते हैं, यहाँ पर कॉपी कर ले हैं और उसके बाद यहाँ पर हम लोग सेव करेंगे हमारा नोटपैड के अंदर, ठीक है। डाटाबेस क्रिएट करने के बाद हम लोग यहाँ पर डाटाबेस नेम देते हैं। तो ये रहा हमारा डाटाबेस नेम, इसको हम लोग कॉपी करते हैं और यहाँ पर डालते हैं और यहाँ पर database user name, user name को भी कॉपी करते हैं, यहाँ पर कॉपी करते हैं और यहाँ पर डालते हैं। और यहाँ पर डाटाबेस पासवर्ड, ये रहा हमारा पासवर्ड, इसको कॉपी करते हैं और यहाँ पर डालते हैं, ओके। उसके बाद लॉगिन करने के लिए एडमिन इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर देना होगा, तो मेरा नाम दे देता हूँ यहाँ पर। यूज़र नेम मैं यहाँ पर डालूंगा, मेरा ये यूज़र नेम है, पासवर्ड आपका जो मर्जी है वो पासवर्ड यहाँ पर डाल सकते हो। तो मेरा मर्जी ये रहे, ये रहा, इसको मैं डाल देता हूँ। यहाँ पर मेरा ईमेल को डाल देता हूँ। चेक डाटाबेस कनेक्शन में क्लिक करता हूँ, डाटाबेस कनेक्टेड सक्सेसफुली, सब कुछ एडमिन कनेक्ट सक्सेसफुली हमारा यहाँ पर हो चुका है। Install successfully, if you still install please clear browser cache, okay. यहाँ पर हम लोग गो टू वेबसाइट में जाते हैं, हमारा वेबसाइट को चेक करते हैं, हमारा वेबसाइट यहाँ पर सही से इंस्टॉल हुआ कि नहीं हुआ। आप लोग यहाँ पर देख सकते हो ये हमारा डोमेन है और ये हमारा वेबसाइट है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा जो वेबसाइट है वो सही से इंस्टॉल हो चुका है हमारा सर्वर के अंदर, ठीक है। यहाँ पर सब कुछ यहाँ पर आ चुका है। तो ये सब कुछ हम लोग कस्टमाइज कर सकते हैं, मॉडरेट कर सकते हैं, हमारा मन मुताबिक यहाँ पर हम लोग प्लान वगैरह सेटअप कर सकते हैं, ठीक है। तो कैसे इसको करना है अगर आप जानना है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं नेक्स्ट वीडियो में इसी टॉपिक के अंदर आपको वीडियो बना के दे दूंगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर इस वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और हमारा Unique Web School YouTube channel को सब्सक्राइब करके हमारे साथ बने रहिए। थैंक्स।